और ये बड़ी खबर से पुल्टेंट का अगास करते हैं, मुख्यमंद्री योगी आ इतनाथ आज अमिशा से मिलेंगे, ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, मुख्यमंद्री योगी आ इतनाथ की आज अमिशा से मिलने की जानकारी जेपी नड़ा से भी CM योगी मुला दिली में मौझूद हैं इसमें CM योगी चिना परिणाम के बाद आज ये पहली मुलाकात आश्राम मोधी काविनेट की बैठक भी होनी है लेकिन उससे पहले जो जानकारी आ रही है CM योगी की मुलाकात आज अमिश्चा से होनी है जे भी नड़ा से मुलाकात कर सकते हैं मुक्य मंतर योगी अलतिनात साथ ही ये भी जानकारी आ रही है कि राजनाज सेंग नितिन गटकरी से भी इनकी मुलाकात हो सकती है तो ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं हाला कि अब देखिए अब आप सीधे तोर पर समझ सकते हैं कि मोधी सरकार 3.0 का जो कलागाज हुआ है अब आने वाले 100 दिन जो हैं वो सबसे एहम हो जाते हैं और उन्ही 100 दिनों के ऊपर आज की बड़ी बैठक जो क्याविनिट की हुनी है उस पर चर्चा भी की जानी है लेकिन उससे पहले एक और जानकारी आ रही है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी अजितिनाद की समय दिल्ली में मौझूद है आज इनकी मुलाकात हो सकती है कि इंद्री मंत्री अमिशा, जेपी नडड़ा, राजना सिंग और नितिन गटकरी से हमारे साय योगी और जानकारी देंगे पावन गौड फॉन लाइन पर इस समय मौझूद है, पावन गौड इस समय भी सियासी हल्चल दिल्नी में काफी जादा है, एक तरफ तो सौधिन का अजंडा देय करना है, जिस पर आज शाम को पांच बजे मोधी काबिनेट की बैट पर इस समय भी सियासी है, तो अगर बात करें तो अमिश्या रक्षा मंतरी राजना सिंग और जो पेंदरी मंतरी नितिन गड़करी उनके साथ साथ बीज़ेग जेपी नड़्डा और फिलाल में उनने केंदरी मंतरी की शबत भी लिए, तो उनसे भी मुलाकात का समय मांगा हुआ था, तो अगर बात करें तो अमिश्या रक्षा मंतरी राजना सिंग और नितिन गड़करी के यहाद से समय पहुंचेंगे, अभी जेपी नड़्डा के यहां से समय कंफर्म नहीं हुआ है, तो जैसे वहां से भी होता है, तो वहां भी मुलाकात करने का कारिक्रम है, बहुत शुक्री आपका पावन गौर्ड जानकारी के लिए, तो आज जैसे मुख्यमंतरी यहाद इतना, अमिश्या राजना सिंग, नितिन गड़करी और जेपी नड़ा इन से मुराकात कर सकते हैं, जिसको लेकर जानकारी हमारे सही होगी दे रहे थे,